ओम शान्ति आज 24 जून 2023 आज जगत अंबा मा के स्मृति दिवस पर प्राते क्लास में सुनाने के लिए आन्मोल महावाक्य माया के अनेक परकार के विगनों से पार होना है तो क्या करूँ? चेकिंग पावर से अपने आपको सावधान करो ये गलती है उसे सुधारो और संबल कर चलो और संबल कर चलो मीठी मा की मधूर लोरी मोमा लोरी भी देती है देखो कैसी लोरी देती है अभी चारों और माया का जोर है क्यों? क्यों है माया का जोर? क्योंकि उसका रज्य है और पिछाड़ी के समय उसमें जितनी भी ताकत है वे अभी अपनी पूरी ताकत लगाएगे इसलिए जितना आगे बढ़ते जाएंगे उतना माया भी फुर्स देकर लड़ेगे पहले तो माया को पता ही नहीं था माया के वश में थे अभी पता चला है तो हमसे ही लड़ेगी दुश्मन बनेगी प्यार भी करेगी तो अंदर दुश्मनी रख कर करेगी जबकि जानते हो कि माया हमारी दुश्मन है तो किस्म किस्म की सभी बाते सामने आएंगे कोई बंधन नहीं है फिर भी मन के फालतो विकल्प तंग करेंगे पहले शरीर में कभी रोग नहीं हुआ होगा अभी वे भी होगा कहेंगे इतना समय तो हम कभी बिमार नहीं पड़े अभी बिमार पड़ गए है धन की भी कमी पड़ेगी बिजनिस में गाटा पड़ जाएगा ये ममा की लोरी है सवेरे सवेरे ठीक है लोरी बढ़े ठीक है ये अच्छी शुप भावण नहीं सवेरे लोरी है रहे सुलाने वाली कि जगाने वाली ऐसा समय आईगा तेरे को हाथ थब थब थपाती रहोंगी जब तक तू और यहां तो थब थब थपा रही है कि डंडे लगा रही है जाग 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 बिजनिस में गाटा पढ़ जाएगा ऐसे और भी बहुत सारी बाते होंगी सब के साथ अलग अलग दोस्त दुश्मन बन जाएंगे बताओ दोस्त दुश्मन बन जाएंगे मित्र सम्बंदी नहीं पुछेंगे जिनका हिसाब किताब बराबर हो गया वो पुछना बंद कर देगा वो कि पूछेगा हिसाब किताब नहीं है जिनका हिसाब किताब खतम होता जाएगा वो फिर क्यूप पुछेगा क्यूं आएगा क्यूं मिलेगा को और ऐसे तो ऐसी उलट-पुलर बाते भी आ सकती हैं और आएंगी क्योंगे क्योंकि अभी अपना पिछला सब हिसाब किताब तुक्तु होना है पर जिसके साथ जो जो किया हुआ है वो अपना हिसाब किताब तो बराबर करेगा ना छोड़ेगा बिना हिसाब किताब बराबर किये तो घर जा नहीं सकते अब ये सब जो रावन का खाता था उसको हम खतम कर रहे हैं दे सहीत दे के सर्व संबंदों से अपनी बुद्धी हटाते हैं तो फिर वे सामना भी होगा इसलिए ऐसी ऐसी बातों में संभलना है कई तो सोचते हैं बगवान के बने हैं बने तो और ही मुसीबते आ गई जब मैं परमात्मा का बना हूँ एक उसका ही सारा लिया है तो मेरा सब अच्छा हो जाना चाहिए परन्तु ऐसा नहीं है कई ऐसे ख्याल करते हैं कि हमारे पास कोई तकलीफ नहीं आनी चाहिए बगवान के बच्चे बन गए है परन्तु परिक्शाएं तो जरूर होगी ये पर तो जरूर होगा न तरे-तरे की बहुत बाते आएंगी तो ऐसा ख्याल नहीं करना कि शायद मुझे भगवान ही नहीं मिला ये ख्याल नहीं करना ये भगवान है या नहीं पता नहीं हम कहीं उल्टे रास्ते पर तो नहीं चले गए जो भगवान नराज हुआ है ऐसे कई संकल्प आएंगे ऐसे ऐसे विगनों के कारण कई तूट जाते हैं छोड़कर चले जाते हैं कोई मुसीबत आई बात आई तो समझते हैं शायद ये भगवान ही नहीं है पता नहीं क्या है इसलिए इन सब बातों से बिचारे डर करके किसी ने कुछ कहा कह दिया या डरवा दिया तो तूट पड़ते हैं कहते हमारी भक्ती अच्छी उमारे इससे तो हमारी भक्ती अच्छी लेकिन ये सब तो होता आया है ये भी बाप मतला देते हैं कि इन सब का मूल कारण है दे अभिमान दे अभिमान के कारण कहां काम की गोली, कहां क्रोध की कहां लोब की, कहां मोग की, कहां फिर अनेग परकार के संशे की गोली लग जाती है ऐसी ऐसी बाते लाकर ही माया हटाने की कोशिश करेगी ये सब माया के पास सही मार्ग से हटाने के अस्तर शस्तर है बुद्धी में उल्टी उल्टी बाते ले आना उल्टी बुद्धी बनाना यही तो माया का काम है इसमें ही तो अपने को संबलना है इसमें ही अपने हिम्मत रखनी है इसके लिए बाप कहते हैं मेरे से बुद्धी योग रखो तो तेरी बुद्धी उल्टी ना बने जट से उसको चेक कर सको स्वें को चेक करने की भी पावर चाहिए तो चेकिंग पावर से अपने को सावधान रखो और फिर उसी सावधानी से अपने को पार करो यही माया के अनेक परकार के विगन है इनी से पार होना है बाकि ऐसे नहीं कि अभी हमारा सब कुछ ठीक हो जाए अभी तो पार होना है अभी जो हमारा ये जन्म है इसमें तो हमको बदलना है इसी में मेहनत की अवश्यक्ता है सब कुछ अभी आराम से चल जाए तो फिर हम तो समझेंगे यहां ही वेकुंठ है हम तो समझेंगे यहां ही वेकुंठ है यहाँ ही स्वर्ग है फिर तो स्वर्ग को भी याद करना भूल जाएंगे इसलिए बाप कहते हैं ये थोड़ी अंदर की मैनत है इसमें बाहर से कुछ नहीं करना पड़ता है ये ये विगन आते हैं ऐसी ऐसी बाते आएंगी इन सब बातों में अपना निष्चे अटल रख करके अपना पुर्शार्थ करना है सावधान रहना है फिर दूसरों को भी सावधान किया जाता है कि गिरने वाले इस तरह से फिसलते हैं तो अपने को फिसलने से बचाना है चलते चलते कोई काम विकार के कारण फिसले कोई क्रोध के कारण फिसले कोई फिर मत बेद में आकर फिसले यहां से ही गिरते हैं तो अभी गिरने से संबलना है मन में अनेक परकार के संकल्प विकल्प आएंगे इन सब बातों को यथार्थ रीती से समझना है कि ये भी सब बहुत जन्मों का उल्टा खाता जो बना हुआ है वो अभी एक ही जन्म में चुकाना है एक ही जन्म में चुकाना है इस एक जन्म में हम बहुत जन्मों का खाता चुकाने का पुर्शार्थ करते हैं बहुत जन्मों के कर्जदार अभी नहीं आएंगे बहुत जन्मों के जिनका कर्जा अपने देना है आप नहीं आएंगे तो बताओ तब आएंगे अभी तो आएंगे ना करजा लेने के लिए साब तो बराबर करना है ना घर जाना है ना नहीं जाना जो भी आएंगे सब करजा लेने आएंगे कैसा कैसा करजा होगा तो सब अपने अपने करजे लेने आएंगे क्यों? क्योंकि हम जनम जनम उनके थे अरेत जन्मों का खाता स्टॉक होता आया है अब किसी कभी किसी जन्म में थोड़ा थोड़ा चुकाया भी होगा फिर भी जो कुछ बचा हुआ है किसी एक जन्म में पूरा हिसाब किताब चुकाना है माया भी देखती है कि अगर अभी ये पूरा करजा नहीं चुकाएंगे तो फिर कब चुकाएंगे अभ नहीं चुकाएंगे तो कब चुकाएंगे इसलिए वे गहराव करेगी न कई जनम के करजदार निकल पड़ेंगे समझ में आएगा कि हमने अभी तो ऐसा कुछ किया ही नहीं फिर ये हमारा ऐसा दुश्मन क्यों बना ये बात ऐसे क्यों आई ये रोग क्यों आया ये बात क्यों हुई परन्तु नहीं सब परकार की प्रिक्षाएं अभी ही आएगी अभी इनी सब बातों से अपने को संबलना, समझा समझना, ये तो knowledge है, ये तो knowledge है, जान तो इसी का नाम है, कर्म की गति क्या है, ये सब बाप विस्तार से समझाते हैं, कर्म का हिसाब कैसे बनता है, कैसे बिगड़ता है, कैसे समरता है, और समर करके फिर क्या बनते हैं, ये सब बाते बाप ही बैठ करके समझाते हैं, क्योंकि हमारे सारे कर्म की knowledge बाप के पास है, हमारे किन कर्मों से दुर गति हुई है, उससे कैसे चूटे, कैसे हमारी गति फिर सद गति होगी, इस पर knowledge के गति का चक्र बाप ने समझाया है, जिसके पास पूरा ज्यान है, वो कभी हिलेगा नहीं, अगर knowledge की कमी है, तो तो फिर हिलेगा, पुष्चे पाउं डीले पड़ेंगे, फिर अश्चरियवत पश्यंती, पश्यंती माना, देख न, सुनन्ती, कथंती, फिर भगंती, और भी कुछ करेगा, ज्यान सुनने वाले, दूसरों को सुनाने वाले, साक्षाद कार करने वाले, सब तरह के तूट पड़ते हैं, ये सब भी खुता आया है, इसलिए इन्हें सब बातों में संबलने के लिए, ये सावधाने दी जाती है, क्या अपने पाउं कैसे मजबूत रखना है, उसी मजबूती के लिए बाप किसम किसम से समझाते हैं, क्योंकि अभी मजबूत पाउं रख करके बाप से पूरा पूरा अधिकार पाना है, तो अधिकार पाने वाले को ये बतलाते हैं, कि इनों को कितना हिमत और भरोसे से बल से काम लेना है, हिमत और भरोसे से बल से काम लेना है, हम भी वारियर्स हैं, योधा है न, अपनी रुहानी लड़ाई कोई हाथ पाउं से नहीं, हाथ पाउं से नहीं लड़ाई लड़ते हैं, कैसे लड़ते हैं, पंतु गुप्त, हमारी लड़ाई हाथ पाउं से नहीं है, हमारी लड़ाई गुप्त है, हमारी अंधर की युद्ध है, और युद्ध करके उसमें हम जीत प्राप्त करते हैं, विकारों से गुप्त लड़ाई है, भाप भी गुप्त बैठ करके बच्चों में अभी सब बल भर रहा है, ताकत बर रहा है, सावधान कर रहा है, बच्चे सावधान ही रहना, ये माया को, माया का पिछारी का पूर्स तुम्हारे पास आएगा, परंतु तो में सब बातों में हिलना नहीं, सब बातों में हिलना नहीं है, इन बातों को समझ करके अपने पुरिशार्थ को बहुत हिमासे और धालना के साथ Another कि अपने पुरिशार्थ कैसा करना है बहुत हिमासे धाल्नाओं को अपने में धान करके साथ चलाना ही। उसमें अपना उला सुमंग रखते हुए उसी नशे और खुशी से आगे बढ़ने का पुरशार्थ करते रहना है इसमें कोई दुख अशान्ती की बात ही नहीं अभी लाचारी वाला पुरशार्थ नहीं करना क्या करें करना पड़ेगा नहीं कई ऐसे चलते हैं जैसे दूसरों पर महरबानी करते हैं महरबानी तो अपने उपर करनी है जो अपने लिए समझ करके पुरशार्थ करते हैं उन्हों का पुर्शार्थ ठीक रहेगा हम अपने लिए करते हैं और किसी के लिए नहीं करते हैं अगर बिगरते हैं अगर बिगारते हैं तो भी अपना बिगारते हैं सुदारते हैं तो भी अपना सुदारते हैं तो हर एक को अपने उपर अटेंशन देना है, दूसरों को नहीं देखना है, क्या कर रहे हैं उसने ऐसा किया, भाव सो भाव की बाते भी इसमें बहुत आती हैं, बाहर के लोगों का सुनना करना सह जाए, क्योंकि समझते हैं, वे तो अज्यानी है न, लेकिन प्रामन परिवार में कोई ने कुछ कहा, किया, तो कहेंगे यहां भी वही चलता है, यहां आपस में कुछ होता है, तो वे बात बहुत बड़ी लगती है, परन्तु नहीं, यही तो माया है, यही तो माया है, इधर भी माया किसी न्या किसी रूप में गुसेगी न, पहेगी देखे, इसने मुझे छोड़कर इने साथी बनाया है, तो उन साथियों में भी इसको टकर खिलाएं, परन्तु हमें तो यह नौलिज है, यह जो हिसाब किताब है, की टकर है, यह पिछली है, इसलिए ऐसे नहीं कहो, कि अरे, भगवान के बच्चे होकर, यह क्या कर रहे हैं, इसमें हिलना नहीं है, क्योंकि अभी ज्यान है, की यह भी इनके साथ कुछ हिसाब किताब है, उसे योग और ज्यान से काटना है, ऐसे नहीं, टकर खा करके काटना है, नहीं, वे तो हमारा विकार्म बन जाएगा, उसमें संबलना है, परन्तु, कोई संशे में आ जाते हैं, की देखो, यह ज्यान में आ करके भी ज्या कर रहे हैं, तो कोई भी हिसाब किताब में टकर खाना अज्यान है, अभी यह अज्यान निकल जाना चाहिए, यह सब बाते समझाई जा रही हैं, क्योंकि अभी ऐसी ऐसी बाते हो रही हैं, तो इनी सब बातों में सावधान किया जाता है। कहीं इन बातों के कार बाप से जो तकदीर लेनी हैं, वे तकदीर लेना भूल ना जाएं। बेहद के बाप से बेहद का वर्सा लेना ही छोड़ दें। इसलिए बाप समझाते हैं बच्चे। बले आपस में कुछ है, है भी लेकिन आलवेज सी पादर। अमेशा आपने बाप को आपस में तुम्हारा कोई जगड़ा है, कोई बात है तो हर बात का समझातान बाबा की श्रीमत पर करो। बाप को ही देखो। बाप से जो वर्सा लेना है उससे ही मतलब है ना। जिससे मतलब है उसको पकड़ करके रखो। तक्कर आपस में खाते हो और छोड़ देते हो। बाप को इसमें तुम्हारा ही नुकसात तेरा वर्सा चला जाएगा ऐसा महामूरक नहीं बनना है इसमें सावदान रहकर स्वेम को संबालना है ऐसे नहीं यहां गेट के अंदर आए तो सेफ। हम फ्रक्षित हो गए है तो हम घर में आ गए हो गए है नहीं। सेफ्टी तो अपनी स्वेम करनी है अगर कोई भी कारण में धारना में कमी है तो फिर माया इधर भी घुश जाएगी। इधर भी टकर खिलाएगी। कोई के भाव सोभाव से, कोई के सोभाव से फिर बाप पड़ाता है। यह भूल जाएगा। ऐसे टकर चकर की बातों में गिर पड़ेंगे। इसलिए क्या कर रहे हैं बाबा। सावदान। एक को गिरता हुआ देखेंगे। तो दूसरे को सावदान करेंगे। कि देखना यहां फिसलन है। संबलना। सावदान रहना। यही तो अपना धर्म है। कहां से कौन कौन कैसे फिसलते या किसकते हैं। वे आप लोगों के ध्यान में इन एडवांस दिया जाता है। आप चल रहे हो तो खबरदारी से चलना। बाप से पूरा वर्षा पाना। है तो फिर पूरा पाऊं दिरता से रखना। परमात्मा के ज्यान की यह मनजिल बहुत उची है। यही जो बाते आती हैं। इनसे पार होना और अपना पूरा अधिकार प्राप्त करना। तो इन सभी बातों में अपने को संभालना है। चाहे पुराने हैं या नए हैं। यह बाते सब के लिए हैं। नए पुराने सब के उपर माया की नजर है। अभी हाम कोई माया प्रूफ नहीं हो गए है। अगर आत्मा कम्प्लीट हो गई। शरीर भी कम्प्लीट होना चाहिए। परन्तु नहीं। अभी अनकम्प्लीट शरीर में बैठे। तो इसका मतलब है कि आत्मा कुछ अनकम्प्लीट है। संपूर नहीं बनी है। लेकिन घड़ी-घड़ी माया की अंगूर खानी है। गड़ी-घड़ी लेकिन घड़ी-घड़ी माया की अंगूरी नहीं खानी। अंगूरी नहीं, अंगूरी है। अंगूरी समझते हैं। अंगूर होता है बड़े वाला अच्छे वाला। माया की अंगूरी माया की अंगूरी को बड़ा खाना नहीं है को ही जो भी अपने जीवन में नहीं ला जेना इससे चोट लगती है माया की छोटी सी भी अंगूरी खाई छोटी सी भी कोई चीज खाई मैं बड़ा अंगूर नहीं खाया छोटी से अंगूरी खा ले क्यों खाई इससे चोट लगती है फिर वो रजिस्टर अच्छा नहीं रहेगा नाम तो खराब होगा, होगा ना, माया बहुत युक्ति बाज होके गिराती है, बड़ी युक्ति बाज होकर के माया गिराती है, यही तो हमारी माया से बहुत लड़ाई है, बाकी कौरो पांडवों के कोई युद्ध नहीं होई है, यह तो पांडवों ने माया से युद्ध की है, अभी हमें क्या करना है, अब क्या करना है, अपने को माया से से स्रक्षित करते चलो, माया से क्या करो, स्रक्षित करते चलो, दूसरा अपना तन, मन, धन, क्या कर दो, पिक्स डिपोजिट, कहा करना है, आलमाइटी बैंक में, दुनिया बैंक में नहीं, यह तो खत्व कर देगे, इसे इंशूर करके, अपने स्रेष्ट कर्म से, अपने स्रेष्ट कर्म से, अपना भविश्य उंच बनाते चलो, अब जो करेगा, तो पाइक, डारेक्शन तो सब के लिए एक ही है, लेकिन, जो करेगा वही अपना, बनाएगा, बाप से भी जो अपने संबंध पूरा रखना है, उसमें दूसरों को नहीं देखना है, यह वो कर रहे हैं के नहीं कर रहें, यह सब दारना है, अपने को समझाने के लिए हैं, क्या रोंग है, क्या राइट है, यह दूसरों को समझाना माना, अपने को चेक करना है, क्या रोंग है, क्या राइट है, यह दूसरों को समझाना माना, अपने आपको समझाना, इसलिए बाबा भी कहते हैं, दूसरों को समझाना बनाओ, तो खुद भी खबरदार रहेंगे, तो सभी ऐसी तेज रफ़तार से चल रहे हो ना, अच्छा, बाकी सारे दिन की दिन चरिया का बाबा की याद का, सर्विष का पूरा चार्ट रखते चलो, सारे दिन कितना बाबा को याद किया, वो पूरा चार्ट रखते चलो, बाबा की याद, बाकी सारे दिन की दिन चरिया का, बाबा की याद का सर्विष का पूरा पूरा चार्ट रखते चलो, शरीर निर्वा के लिए जो काम करते हो वो भी करना है वे भी करना है लेकिन लेकिन क्या लोब लालच बहुत नहीं रखना अपने पेट की अजीव का जितना काम चलाना समय को बरबाद करना है बाकी जो टाइम है बुद्धी बल से बुद्धी बल बाबा की शिरीमत पर चलने के अनभवी उनुद कुमार पुद्धी से तन, मन, धन इश्वर ये कार्य में लगाने फाइदा ही फाइदा है क्योंकि तुम को किसमें फाइदा है बाबा के शिवा में तन, मन, धन लगाने में ही फाइदा है जम्मा होगा क्योंकि उस से आभी जम्मा होता होगा तो बाब कहते हैं बचे आभी अपना जम्मा करो जिस से तुमको सो गुणा हजार गुणा वो करके मिलें अच्छा और मा का याद क्याद और गुण मौने बाब का हम सब बच्चों को याद क्याद और गुण मौने बच्चों की भी बाप जादा को नमस्ते नमस्ते वर्दान है बिंदु रूप बाब की याद से हर सेकिन कमाई जमा करने वाले हैं हर सेकिन क्या करना है हमको कमाई जमा करने हैं बिंदु रूप में स्थित होने से क्या कमाई होगी सब को हम बिंदु रूप आत्मा देएं तो उससे क्या बनेंगे पदमा पदमपती बन जाएगे आप बच्चे एक एक सेकिन में पदमों से भी जादा कमाई जमा कर सकते हो जैसे एक के आगे एक बिंदी लगाओ तो दस हो जाता है फिर एक बिंदी लगाओ तो सौ हो जाता है ऐसे एक सेकिन बिंदू रूप बाप को याद करो सेकिन बीता और बिंदी लगाओ इतनी बड़ी कमाई जमा करने वाले आप बच्चे अभी क्या बने हो तो पदमा पदमपती बनते हो जो फिर अनेक जनमता खाते रहते हैं और एक जनम तक खाते रहते हो ऐसे कमाई करने वाले बच्चों पर बाप को भी ना जाए स्लोगर बिगड़े हुए कार्ये को बिगड़े हुए संसकारों को बिगड़े हुए मूड को बिगड़े हुए कार्ये को बिगड़े हुए संसकारों को आलतों को और बिगड़े हुए मूड को शिव भावना से ठीक कर देना यही स्रेश्ट सेना यही स्रेश्ट सेना अच्छा ओशन्ति और विस्तार से जानने के लिए प्रजापिता प्रम्हा कुमारे इश्वर्ये विश्विज्याले से संपर करे, कोई प्रेशन हो, तो 9213106986 पर केवल, टली ग्राम करे 9650692270 करे केवल, वर्षव करे ओन नहें, ओम्शावचिव।